हेलो एवरीवन, मैं Aanchal अग्रवाल आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे online channel Ajay Sahu OnlineClasses में, जिसमें आज हमारा टॉपिक होने वाला है Chhattisgarh Budget 2019-20 in English. बहुत सारे स्टूडेंट्स की ये डिमांड थी कि छत्तीसगढ़ के बजट को इंग्लिश मीडियम में भी लाया जाए, तो हमारे ऑनलाइन चैनल में हम लेके आए हैं छत्तीसगढ़ के बजट को अब इंग्लिश मीडियम में, जो कि मैंने टोटल टू पार्ट्स में कंप्लीट किया है, क्योंकि इसमें बहुत सारे डिविजन्स थे तो ये पॉसिबल नहीं था कि मैं एक ही लेसन में सारी चीज़ों को कवर कर पाऊँ, ऐसे में बहुत सारी चीज़ें छूट जाती, इसीलिए मैंने इसके टोटल टू लेसन्स बनाए हैं, पार्ट वन और पार्ट टू। तो आप लोग आराम आराम से पेशेंटली जो है कोशिश करिएगा कि आप लोग इंग्लिश मीडियम में इस पूरे बजट को कवर कर लें, तो इससे आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी होगा। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आता है प्रेस रिलीज। हमारा जो छत्तीसगढ़ बजट को honourable prime chief minister sir ने प्रेजेंट किया था और जिसका प्रेस रिलीज था 8 फरवरी 2019 को। Honourable chief minister presented the budget for year 2019-20। The budget contains the spirit of Bahujan Hitaya Bahujan Sukhaya. मतलब इसका मतलब ये है कि लोगों को, लोगों का हित हो और लोगों को सुख मिले, ये हमारे बजट का जो था मेन स्पिरिट था। इसके बाद छत्तीसगढ़ के फोर सिंबल दैट इज नरवा, गरवा, धुरवा और बारी। नरवा का मतलब होता है सारे रिवर्स एंड स्ट्रीम्स। बेसिकली क्या होता है, जो हम लोग पुराने ज़माने में किसान लोग ना अपना मतलब तालाब वालाब से एक रास्ता निकालते थे स्ट्रीम जैसा, जिससे कि उनके खेतों तक पानी जाता था, तो उसे नरवा बोला जाता है। गरवा का मतलब होता है कैटल, धुरवा का, घुरवा का मतलब होता है कंपोस्ट, और बारो का मतलब होता है बारी, जो कि जो बहुत सारे गांव के इलाकों में देखा जाता है कि कई लोग अपने घर के पीछे एक छोटा सा एक एरिया ऐसा रखते हैं जहाँ पे वो लोग पेड़ पौधे उगाते हैं, सब्जियाँ उगाते हैं, तो उस चीज़ को प्रमोट करना चाहती है गवर्नमेंट फ्रॉम दिस बजट। तो for the development and the conservation of this four components या फिर four symbols of Chhattisgarh, there are various provisions in budget this year. ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो आप लोगों को ये चार चीज़ें याद रखनी है ना कि छत्तीसगढ़ के जो चार सिंबल हैं, नरवा, गरवा, धुरवा और आपका बारो, इन चीज़ के कंजर्वेशन के लिए और डेवलपमेंट के लिए there are so many provisions. Plus Bahujan Hitaya Bahujan Sukhaya का जो स्पिरिट है वो कंटेंट है हमारे बजट में। अब हम लोग देखते हैं वेरियस you know स्टेटिस्टिक्स, जिसमें आता है total income, total expenditure, revenue expenditure, capital expenditure, revenue excess और gross financial deficit. For the year 2018-19 का एस्टिमेट, 2019-20 का जो अभी बजट एस्टिमेट है और परसेंट ग्रोथ इसमें कितना माना गया है कि होगा। तो टोटल इनकम में आपका जो बजट एस्टिमेट था 2018-19 के लिए वो है 83,096 रुपीज़ और अभी उसको एस्टिमेट लिया जा रहा है 19-20 के लिए 91,452 रुपीज़, जो कि आपका 10% ग्रोथ के साथ है। उसके बाद टोटल एक्सपेंडिचर एटी थ्री था 83,179 और अभी हमारा जो बजट एस्टिमेट है वो है 90910, 9.2% की ग्रोथ के साथ। उसके बाद आता है ये जो होता है ना आपका क्रोर्स में है। उसके बाद आता है आपका रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो कि है 68423 और जो आपका बजट एस्टिमेट है वो है 78595, 14.8% की ग्रोथ के साथ। उसके बाद आता है कैपिटल एक्सपेंडिचर 14454, इसको हमको पता चल रहा है कि रिड्यूस होगा, कैपिटल एक्सपेंडिचर में रिडक्शन होगा according to the budget estimate for the year 1920, वो होगा माइनस सिक्सटीन पॉइंट टू परसेंट का, the amount will be 12110। उसके बाद रेवेन्यू एक्सेस 4445, ट्रिपल फोर फाइव जो कि रिड्यूस होगा डबल वन फाइव वन में। उसके बाद आता है आपका ग्रॉस फाइनेंशियल डिफिसिट जो कि इंक्रीज होगा from nine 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 thousand nine hundred ninety seven से ten thousand eight hundred and eighty one पे, ठीक है। इसके बाद हम लोगों के ना ये जो हमारा बजट है ये 15 पार्ट्स में डिवाइडेड है, जैसे इकोनॉमिक कंडीशन हो गया, health sector, agriculture sector, drinking water sector, ऐसे ऐसे। तो ये मैंने एक एक करके बताया हुआ है। सबसे पहले आता है आपका economic condition. As per the advance estimate for the year 2018-19 at stable price, the state GSDP growth rate का जो एस्टिमेटेड वैल्यू है वो 6.08% है और all India GDP growth rate for the year 2018-19 is 7.2% estimated. तो ये वैल्यूज आपको याद रखनी है। All India GDP growth rate है 18-19 के लिए seven point two point seven point two percent और स्टेट जीएसडीपी है 6.08% फॉर द ईयर 2018-19। इसके बाद 2018-19 के लिए स्टेबल प्राइस पे एग्रीकल्चरल सेक्टर का जो परसेंटेज है वो है 3.99%, इंडस्ट्रियल सेक्टर का है 5.4% और सर्विस सेक्टर का है 6.9%। उसके बाद ऑल ओवर इंडिया पे अगर आप देखोगे तो इसमें जीडीपी का में कंट्रीब्यूशन है एग्रीकल्चर का 3.8%, इंडस्ट्रियल सेक्टर में 7.8% और सर्विस सेक्टर में 7.3%। ठीक है, उसके बाद ये जो आप लोग समझ रहे हैं ना, ये ग्रोथ रेट होता है। मतलब कि देखो, एक होता है 100% मान लो जीडीपी है, तो उसमें मान लो फॉर एग्जांपल एग्रीकल्चर सेक्टर का जो कंट्रीब्यूशन है वो समझ लो 30% है, सर्विस सेक्टर का जो है 50% है, फॉर एग्जांपल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का 20% है। तो वो चीज़ होती है जीडीपी में उनका कंट्रीब्यूशन क्या है, और ये जो चीज़ है उनका ग्रोथ रेट बता रहा है। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। State GSDP at the popular price for the year 2017-18 it was 194 crores 2 lakh and 84,000 rupees, which got increased to 660 crores 3 lakhs and 11,000 rupees for the year 2018-19. Important, मतलब आप लोगों को ये याद रखना है कि state G S D P has been increased. उसके बाद फॉर द ईयर 2018-19 GSDP, अब पर्टिकुलरली हम आ रहे हैं सिर्फ 2018-19 के GSDP में, जिसमें आपका कंट्रीब्यूशन देखा जाए तो एग्रीकल्चरल सेक्टर का है 17.25%, मैन्युफैक्चरिंग या इंडस्ट्रियल सेक्टर का 47.17% और सर्विस सेक्टर का 35.63%। तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि हमारी स्टेट में मैन्युफैक्चरिंग का जो कंट्रीब्यूशन है सबसे ज़्यादा है इन दी स्टेट GSDP। उसके बाद per capita income estimate for the year 2018-19 is 96,887 rupees, which is 7.87% more than the last year, which was 89,813 rupees. ठीक है, अब हम आगे आते हैं। हमारा जो सेकंड पार्ट है वो है agriculture development and farmer welfare. तो इसमें टोटल 20 पॉइंट्स हैं, तो इसको आप लोग आराम आराम से सुनेगा। For the year 1920 agriculture budget has the provision of rupees 597 crores and 21,000 rupees, which is 1.5 times more than the last year provision. तो ये चीज़ आप लोग को ध्यान रखनी है कि पिछले साल के बजट के कंपैरिजन में इस साल के बजट में एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए 1.5 गुना बढ़त हुई है उनके बजट में। उसके बाद agriculture department budget has increase of 71% in form of 604 crores and 7,000 rupees, in which the paddy bonus has provision of rupees 5,000 crores. For the farmers loan free provision, मतलब फार्मर्स को ना लोन फ्री, उनका जो लोन है उनको वेव करने के लिए rural bank, cooperative bank, public sector bank का जो कमर्शियल बैंक है जिनका लोन अमाउंट है अराउंड 4,000 करोड़ रुपीस, उसको वेव कर दिया जाएगा, जो कि शॉर्ट टर्म लोन्स थे 4,000 करोड़ का, उसको भी वेव कर दिया जाएगा।
ठीक है, इसके लिए हमको ये बताया गया है कि till now around 10,000 crore loan waiving हो चुकी होगी, which will lead to the advantage to around 20 lakh farmers. Now the for loan waiving the budget has the provision of rupees 5000 crores. ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखनी है। उसके बाद 207 करोड़ का irrigation tax will also be removed, which will benefit 15 lakhs farmer directly. उसके बाद खरीफ सीजन 2019 के लिए in the state 85 lakh ton paddy procurement का एस्टिमेशन है कि हाँ इस खरीफ सीजन में 85 लाख टन पैडी का जो है खरीदी करेगी सरकार। उसके बाद आता है इसमें पच्चीस सौ रुपये प्रति क्विंटल का एमएसपी मिलेगा फार्मर्स को, जिसके लिए 5000 करोड़ का जो है प्रोविजन है गवर्नमेंट की तरफ से, जिससे कि हमारे स्टेट के 17 लाख फार्मर्स या किसानों को जो है फ़ायदा होने वाला है। उसके बाद आता है in comparison to the kharif season 2017 the farmers got double price payment for the kharif season 2018। इसमें ये बोला गया है कि खरीफ सीज़न 2018 में 2017 के मुकाबले डबल आमदनी हुई है किसानों को। उसके बाद सोयाबीन प्रोडक्शन के लिए और शुगर केन प्रोडक्शन के लिए सरकार इंसेंटिव देगी 10 करोड़ और 50 करोड़, जिसमें से सोयाबीन प्रोडक्शन के लिए होगा 10 करोड़ और शुगर केन के लिए होगा 50 करोड़। उसके बाद बताया गया है कि दलहन और तिलहन जो होते हैं, मतलब ऑयल सीड्स और पल्सेस, उसके लिए प्रोविजन है गवर्नमेंट का 7 करोड़ और 7 करोड़ 12 लाख का, ठीक है। उसके बाद आता है at present in 26 district 257 centres the corn is procured, मतलब जो मक्का होता है उसका प्रोक्योरमेंट या खरीदी हो रही है एट 1700 रुपीज़, जिसको और ज़्यादा पुख्ता किया जाएगा। उसके बाद आता है कि 184 करोड़ रुपए का प्रोविजन है ताकि जो किसान हैं उनको interest free short term loan मिल सके। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के प्रीमियम के लिए गवर्नमेंट ने दिया है 316 करोड़ रुपए, ठीक है। उसके बाद आता है अंडर द राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, जो ये सेंट्रल गवर्नमेंट का एक योजना है, उसके अंतर्गत ग्रीन रिवॉल्यूशन के लिए दिया गया है 369 crore rupees. Farmer development programme के लिए दिया गया है 77 करोड़ या 77 करोड़ रुपीस। फार्मर्स बोनर, बोनस फॉर शुगर केन के लिए दिया गया है 50 करोड़ रुपीस। शाकंभरी योजना के लिए 10 करोड़ रुपीस। नाबार्ड का माइक्रो इरिगेशन प्रोग्राम के लिए भी 10 करोड़ रुपए और इंटीग्रेटेड हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट के लिए 205 करोड़ रुपए, ठीक है। इसके अलावा स्टेब्लिशमेंट होगा agricultural university in Marra district Durg and Saja district Bemetara. ये इंपॉर्टेंट है कि इस बजट में ये बोला गया है कि मर्रा और साजा में एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी की स्टैब्लिशमेंट होगी। उसके बाद establishment of the universities.
to promote the horticulture and the food processing. ठीक है, इसके बाद है हमारा establishment of twenty new animal hospitals plus establish the regional first aid training center for the animal health in Jagdalpur, Surajpur and Mahasamund. तो एनिमल्स के फर्स्ट एड ट्रेनिंग के लिए सेंटर्स खोले जाएंगे जगदलपुर, सूरजपुर और महासमुंद में। ठीक है, उसके बाद in order to increase the income from animal husbandry, dairy entrepreneurship के लिए पंद्रह करोड़ बारह लाख रुपए का जो है प्रोविजन है। मुर्गी पालन या हैन कल्टीवेशन के लिए इक्कीस करोड़ का, गोट के लिए चार करोड़ चौंतीस लाख का और सुकर पालन के लिए चार करोड़ फोर्टी नाइन लाख रुपीस का। For integrated watershed management two hundred and crore का प्रोविजन है। ठीक है, उसके बाद प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के लिए 74 करोड़ और माइक्रो इरिगेशन प्रोग्राम के लिए 1285 करोड़ का आपका टोटल प्रोविजन है। इसके बाद आता है budget of rupees 164 crore 2000 for the free distribution of 5 HP agriculture pumps and rupees 100 crore for the energy consumption of new pumps. इसके अलावा सोलर पंप से इरिगेशन कराने के लिए 467 करोड़ का प्रावधान है। मतलब 20,000 सोलर पंप से जो है इरिगेशन किया जाएगा with the help of solar energy, जिसके लिए फोर सेवेंटी से, फोर सिक्सटी सेवन करोड़ का प्रावधान है। उसके बाद there is a provision of total 995 crore 2000 rupees for the irrigation programme और लार्ज इरिगेशन प्रोजेक्ट के लिए 759 करोड़। इसके बाद हमारा आता है, मतलब वो जो लार्ज इरिगेशन का था उसमें डिवाइड कैसे गया पैसों को। अरपा भैंसाझार परियोजना में 127 करोड़, महानदी परियोजना में जो है आपका 213 करोड़ और सोरूर जलाशय में 106 करोड़। स्मॉल प्रोजेक्ट के लिए 93 करोड़ 1000 और मीडियम इरिगेशन प्रोजेक्ट के लिए 106 करोड़। अब हमारा थर्ड पार्ट आता है rural development and the rural livelihood. In order to strengthen the rural economy, government will start the Suraji Gaon Yojana. आप लोगों को ये को ना ये योजना के नाम याद रखना है, that in order to strengthen the rural economy, Suraji Gaon Yojana has been started. इसमें क्या किया जाएगा कि हर एक गांव की जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है उसको इकट्ठा करके एक रोड मैप बनाया जाएगा कि इस गांव का किस तरीके से विकास हो सकता है। उसके बाद छत्तीसगढ़ के जो फोर सिम्बॉल्स हैं, मैंने आप लोगों को बताया था, नरवा, गरवा, घुरवा और बारी, इसका कंजर्वेशन करना है। जिसमें नरवा के लिए क्या जाएगा, नरवा मैंने बताया था आपको स्ट्रीम्स होती हैं, तो development of the irrigation structures in scientific manner according to the need of farmers. गरवा या कैटल के लिए क्या किया जाएगा, development of the cattle sheds in three एकड़ लैंड और मिल्क कलेक्शन होगा, मतलब मिल्क कलेक्शन सेंटर्स भी बनाए जाएंगे। इसके अलावा बारी For the cultivation of horticulture produce in every house bari culture will be promoted. उसके बाद आपका आ जाता है घुरुआ। तो इसमें क्या किया जाएगा? Construction of gobar gas plants and compost unit for the conservation and working. Training module will be prepared and 10 youngsters will be trained from each village, which will lead to the employment opportunities of over 2 lakh people. ठीक है, इसके बाद हमारा आता है चौथा, for the employment to landless labours and marginal farmers. इसके लिए क्या किया जाएगा? Convergence of the various departments. इसके लिए आपको मनरेगा योजना के अंदर 542 करोड़ 1000 का प्रावधान है। वुमेन्स के लिए सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाना है, उसके लिए 306 करोड़ का प्रावधान है। उसके बाद ग्राम पंचायत का जो बेसिक काम है उसके लिए 210 करोड़ का, और मुख्यमंत्री समग्र ग्रामीण विकास योजना के लिए 200 करोड़ रुपए का प्रावधान है। रूरल फैमिलीज जो है, मतलब बीपीएल बिलो पॉवर्टी लाइन जो रूरल फैमिलीज हैं उसको फ्री वाटर कनेक्शन देना है under the scheme of Naveen mini Mata Amrit Nal Jal Yojana, जिसके लिए 10 करोड़ का प्रावधान है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना in order to increase the road connectivity to the rural settlements, उसके लिए है 565 करोड़ 1000 का प्रावधान। इसके बाद आता है आपका मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना, उसमें 238 करोड़ का। स्वच्छता भारत अभियान के लिए 450 करोड़ और for the homeless rural families प्रधानमंत्री आवास योजना में 723 करोड़ 1000 रुपीस। ठीक है, अब आता है हमारा food nutrition women and the child development. तो माल न्यूट्रिशन के लिए, माल न्यूट्रिशन फ्री स्टेट बनाने के लिए और फूड सिक्योरिटी के लिए गवर्नमेंट क्या करेगी, 35 किलो चावल देगी हर एक फैमिली में, और इसका जो है 4000 करोड़ का इसमें प्रावधान है। उसके बाद बच्चों का कुपोषण या माल न्यूट्रिशन को रोकने के लिए इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट प्रोग्राम है। इसके अलावा कॉम्प्लीमेंट्री न्यूट्रिशन देने के लिए, मतलब एक्स्ट्रा न्यूट्रिशन देने के लिए 340 करोड़ और 1000 का प्रावधान है। एडोलेसेंट गर्ल्स के न्यूट्रिशन और life skill knowledge, life skill knowledge का मतलब होता है कुछ ऐसा उनको सिखाना जिससे वो लोग अपना गुजर बसर कर सकें आगे जाके, उसके लिए 37 करोड़ का प्रावधान है। इसके बाद प्रेग्नेंट वुमेन जो होती हैं उनके लिए महतारी जतन योजना, उसका 24 करोड़ का प्रावधान। आंगनबाड़ी को जो है नर्सरी में भी डेवलप किया जाएगा ताकि बच्चे नर्सरी क्लास वहाँ पे पढ़ सकें अंडर द ई सी सी ई योजना, उसके लिए 15 करोड़ का प्रावधान है। मुख्यमंत्री कन्यादान योजना, इसमें क्या है कि जो ग्रांट मिलता था उसको 15,000 से बढ़ा के 25,000 कर दिया गया है, जिसके लिए 19 करोड़ का प्रावधान है। वर्किंग वुमेन हॉस्टल बनाना है हर एक संभाग में, जिसके लिए 6 करोड़ 75 लाख का प्रावधान है। इसके बाद आता है education and the social welfare.
25 हाई स्कूल्स को अपग्रेड किया जाएगा हायर सेकेंडरी स्कूल में। उसके बाद 40 प्राइमरी स्कूल, 25 प्री सेकेंडरी स्कूल और 100 हाई स्कूल को और 50 हायर सेकेंडरी स्कूल बनाए जाएंगे, जिसके लिए 34 करोड़ 50 लाख का जो है प्रावधान है। इसके अलावा 50 करोड़ अनकंस्ट्रक्टेड और इनकम्प्लीट हॉस्टल जो है स्टूडेंट, शेड्यूल ट्राइब के स्टूडेंट्स के लिए 50 करोड़ रुपए उसके लिए दिए जाएंगे ताकि उसको कंप्लीट करा जा सके। उसके बाद आता है कि पोस्ट मैट्रिक और प्री मैट्रिक हॉस्टल फीस के फूड के लिए 27 करोड़ सत्तावन लाख का प्रावधान है। जो हॉस्टल हैं S C S T girls hostel की सिक्योरिटी को बढ़ाने के लिए वहाँ पे 13 करोड़ उनचालीस लाख रुपए दिए जा-, जाएंगे, जिसमें कि बाउंड्री वॉल बनाए जाएंगे, टॉयलेट्स बनाए जाएंगे, फीमेल गार्ड का जो है रूम बनाया जाएगा। उसके बाद you-, women's university establishment in Balod, new ITI colleges, ये इंपॉर्टेंट है, new ITI colleges in Batauli, Surguja, Duldula, Manaura, Jashpur, ठीक है। उसके बाद new trend education in 33 old ITI, girls hostel in 5 livelihood colleges, Gharaunda, ये धरौंदा नहीं होगा, ये घरौंदा केंद्र for the life time inhabitation and corrective treatment of 18 plus mentally retarders in Balod. Balod में एक घरौंदा केंद्र बनाया, केंद्र बनाया जाएगा, जहाँ पे क्या होगा कि आपकी 18 की उम्र से ज़्यादा जो आपके मेंटली चैलेंज्ड लोग हैं उनको ज़िंदगी भर वहाँ पे रखा जाएगा, प्लस उनका इलाज चलेगा। उसके बाद आता है disable rehabilitation centre in Raipur and Balod. उसके बाद to stop the illegal alcohol sale patrolling team बनाई जाएगी दुर्ग, दुर्ग और सरगुजा में। उसके बाद आता है हेल्थ फैसिलिटीज़ पे। In order to execute the concept of universal health care, better programs to ensure the health facilities will come on board. 15 crore रुपए मिले हैं सिविल हॉस्पिटल में क्लीनलीनेस के लिए, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स और प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स में साफ सफाई के लिए। उसके बाद बोला गया है कि आपके प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स में 242 नर्सेज होंगी और 100 बेड का नया जिला अस्पताल बनाया जाएगा, जिसके लिए 7 करोड़ 26 लाख का प्रावधान है। उसके अलावा बोला गया कि 5 नए कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स बनाए जाएंगे, 10 प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स बनाए जाएंगे और गरियाबंद में 100 बेड का नया डिस्ट्रिक्ट अस्पताल बनाया जाएगा, जिसके लिए 6 करोड़ 10 लाख का प्रावधान है। उसके बाद बोला कि मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल बनेगा बिलासपुर में और जगदलपुर के मेडिकल कॉलेज में, जिसके लिए 22 करोड़ का प्रावधान है। 25 पीजी सीट्स जो हैं रायपुर के मेडिकल कॉलेज में वो अपग्रेड होंगी। उसके बाद जगदलपुर और रायपुर के डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में ट्रॉमा यूनिट बनेगा, ये रायपुर नहीं है रायगढ़ होगा, सॉरी ये रायगढ़ होगा, रायपुर नहीं होगा। और बर्न यूनिट बनेगा बिलासपुर में, जिसके लिए 6 करोड़ 80 लाख का प्रावधान है।
अब आपका आता है scheduled tribe and the tribal welfare. Scheduled tribe sub plan के लिए है आपका 989 करोड़ फिफ्टी थाउ-, फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ और शेड्यूल कास्ट सब प्लान के लिए है 485 करोड़ फाइव थाउजेंड रुपीज़। अब माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो होता है ना, वो शेड्यूल ट्राइब्स के लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा लाइवलीहुड का एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है, जिसमें कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है तेंदू पत्ता कलेक्शन। तो तेंदू पत्ता पे उसका जो मानक पैसा मिलता है उसको 2500 से बढ़ा के हज-, चार हज़ार रुपये पर बोरा कर दिया गया है। और एक ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि प्रेजेंट में किस किस चीज़ पे गवर्नमेंट जो है एमएसपी देती है माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस में, तो वो है साल, बीज, हर्रा, इमली, चिरौंजी, महुआ का बीज, कुसुमी, लाख एवं रंगीनी लाख। लेकिन अब उसमें एडिशन हुआ है कुलू गोंद, नागर भोत, शहद, बहरा, बेल का गूदा जो बेल फ्रूट होता है, काल मेद, फूल झाड़ू तथा पुआड़ बीज, इन सब पे भी अब एमएसपी मिलेगा। ठीक है, तो गाइज हम लोगों का ये जो बजट का पहला पार्ट है यहीं पे ख़त्म होता है। बजट का जो दूसरा पार्ट है मैं आप लोगों को कल बताने वाली हूँ, जिस जो कि होगा हमारा सीजी बजट 2019-20 पार्ट 2। तब तक आप इस बजट को ध्यान से सुनिएगा, एक बार में ये बजट बिल्कुल भी आपके दिमाग में नहीं बैठेगा, तो सुनते सुनते आप लोग कोशिश करिएगा कि आप लोग कहीं पे नोट डाउन कर लें, ताकि जब आप इस पेज को बार बार देखें तो आप लोगों को चीज़ें याद हो जाएँ। इसमें जो है ना फैक्ट एंड फिगर्स को लर्न करना ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग ध्यान दे के उस चीज़ को याद करिए। तो अब हम मिलते हैं हमारे दूसरे लेसन में, तब तक के लिए stay happy, stay motivated and stay revising. Thank you.